खबर इस वक्त आ गई है सुल्तानपुर के बूथ 209 पर ईवीएम खराब रही।
आप लोग किसको वोट कर रहे हो?
राजकीय इंटर कॉलेज बूथ पर ईवीएम खराब रही है। करीब दो घंटे तक वहाँ पर मतदान रुका रहा है। बड़ी खबर इस वक्त की, इस वक्त की सबसे अहम और बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। करीब दो घंटे तक मतदान रुका रहा है, ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। सुल्तानपुर से बड़ी खबर, बूथ 209 पर ईवीएम खराब रही है, मतदान वहाँ पर रुका रहा है। और एक बार फिर रुख करेंगे ग्राउंड जीरो पर, रामगोपाल द्विवेदी हमारे साथ है। रामगोपाल, किस तरीके से वहाँ पर मतदान चल रहा है और अब तक जो पोल परसेंटेज सामने आया है वह उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल, इस वक्त मैं संत कबीर नगर के नाथनगर ब्लॉक में खड़ा हूं और ये एक बिल्कुल ग्रामीण इलाका है। चूंकि धूप जो है अब धीरे धीरे अपना रंग दिखा रहा है, गर्मी बढ़ रही है। फिर भी अगर हम 11 बजे तक के आंकड़ों की बात करें, हालांकि आधिकारिक आंकड़े अभी जारी नहीं किया गया है, लेकिन करीब 25% मतदान यहाँ पे हो चुका है। लेकिन जिस बूथ पे मैं इस वक्त खड़ा हूँ ये बूथ पड़ रहा है और पड़ रहा बूथ आप देखिए कि इक्का दुक्का लोग ही यहाँ पे लाइन में लगे हुए हैं, इक्का दुक्का लोग अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं और सन्नाटा सा यहाँ पे पसरा हुआ है। सुबह के वक्त सुबह सात बजे से लेकर दस बजे तक पोलिंग स्टेशनों पे कुछ इसी तरीके की भीड़ थी, लेकिन उसके बाद से जो है यहाँ पे भीड़ नहीं दिखाई पड़ रहा। मतदान कर दिया आपने, तो क्या सोच के दिया है, क्या मुद्दा रहा मतदान का?
अब का मुद्दा रहा जैसे जनता का इधर तो वैसे अपनो करत हई।
डेवलपमेंट रहा है?
हाँ हाँ।
तो ये इक्का दुक्का मतदाता ही अब यहाँ पे मतदान करने के लिए आ रहे हैं और कमोबेश यही स्थिति ग्रामीण बूथ की अब हर जगहों पे है कि अब वहाँ पे जो सुबह से लाइन देखने को अनुपम मिल रही थी वो लाइन यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। अब जो मतदाता है वो इक्का दुक्का ही पहुंच रहा है, चूंकि बहुत धूप बहुत तेज है। हालांकि धूप से बचने के लिए जिला प्रशासन के द्वारा ये तंबू लगाई गई है, कनात लगाई गई है, व्यवस्था की गई है, लेकिन धूप इतनी तेज है कि लोग अब तीन बजे के बाद ही अपने घरों से निकलने की कोशिश करेंगे और बड़ी संख्या में लोगों ने सुबह ही मतदान कर दिया है। जो संत कबीर नगर सीट इसलिए भी बेहद रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण है कि इस सीट पे जो निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं संजय निषाद, उनके पुत्र प्रवीण निषाद भाजपा की सिंबल पे टिकट चुनाव लड़ रहे हैं और संजय निषाद जो है एनडीए के गठबंधन में शामिल हैं और उनको दो सीटें मिली हैं। हालांकि वो दोनों सीटें भाजपा के सिंबल पे ही उनको मिली हैं और उनके पुत्र यहाँ से लड़ रहे हैं, तो उनके भी एक तरीके से यहाँ पे जो सहयोगी दल हैं उनकी भी अग्नि परीक्षा यहाँ पे चल रही है। जी
हाँ बिल्कुल रामगोपाल, हमारे साथ सर्वेश दुबे भी बने हुए हैं प्रयागराज से। सर्वेश, अगर हम बात करें वहाँ की तो किस तरीके से मतदान चल रहा है और साथ ही साथ जो पोल परसेंटेज अब तक सामने आया है?
अनुपम, मैं आपको बता दूं कि मत
जी बताइए।
हाँ अनुपम, मैं आपको बता दूं कि काफी गर्मी है, लेकिन सुबह मतदाताओं में उत्साह था। और अगर हम इलाहाबाद संसदीय सीट की बात करें तो वहां करीब 10 फीसदी सुबह 9 बजे तक मतदान हुआ था, जबकि फूलपुर पर मतदान की रफ्तार थोड़ी कम थी, वहां पर 8 फीसदी मतदान हुआ था। और इस वक्त मैं Mary Lucas school and college के बूथ पर हूं। तमाम मतदाता ये हैं जिन्होंने वोट कास्ट किया है, इन्होंने सब, सब लोग अपनी फिंगर दिखा रहे हैं, सब लोगों ने यहाँ पर मतदान किया है। इनसे बातचीत करते हैं। हालांकि जो यहाँ पर है वो किस मुद्दे पर वोट किया है इसके लिए जानेंगे। आप युवा हैं, आप ये बताइए किस मुद्दे पर वोट किया है?
डेवलपमेंट के मुद्दे पे।
डेवलपमेंट के मुद्दे पर किया। आप बताइए किस मुद्दे पर वोट कर रहे हैं?
Vote for change.
Change, आप बदलाव के लिए आप क्या चाहते हैं?
हम भी लोग सर एक बेहतर कल के लिए वोट किए हैं और कुछ हमारी मांगे, हम लोग सरकारी कर्मचारी भी हैं, तो वेतन आयोग जैसा चीज, आठवां वेतन आयोग आना था तो इस सरकार ने अभी लागू नहीं किया और कई चीजें हमारे मुद्दे हैं, इसके लिए हमने वोट किया सर।
मैम बताइए कि यहाँ पर विकास हुआ है, किस मुद्दे पर वोट किया आपने? किस मुद्दे पर वोट किया माता जी आपने? वोट डाला है?
जी हाँ।
कोई योजना योजना का लाभ वाभ मिला है?
जी नहीं।
नहीं मिला। आप बताइए सर, आपने वोट किया है, किस मुद्दे पर वोट किया है?
हमने वोट किया है राम मंदिर पे।
राम मंदिर पर?
हमारे पुरखे चले गए और उनकी अंतिम इच्छा जो राम मंदिर देखने वो पूरी हो गई और बाकी विकास तो चारों ओर दिख ही रहा है।
राम मंदिर देखने की थी वो पूरी हो गई। विकास दिख रहा है, विकास और राम मंदिर पर आपने वोट किया है। और भी लोग हैं, उनसे बातचीत करेंगे। आप आइए, आगे आइए। आप ये बताइए कि कौन से कौन से मुद्दे इस बार जो है प्रभावी रहे हैं?
सर सबसे ज्यादा प्रभावशाली मुद्दा तो नौकरियों का रहा है।